आपकी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर आपको दिख रही होगी और मुझे लगता है कि आप सभी लोग इन्हें जानते भी होंगे और इनकी मूवी जो आई हुई है या फिर आप देखिए कॉमेडी जो जिस तरह से करते हैं उसे भी कई लोग पसंद भी करते हैं। और आप देखिए कॉमेडी के कारण चर्चा में कह लीजिए या अपने विवादों के कारण ये हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो आज हम लोग kapil_sharma के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इनके करियर को भी देखेंगे, इनके इनसे जो विवाद जुड़े हुए हैं उन उस पर भी हम लोग बात करेंगे और इनका पारिवारिक बैकग्राउंड कैसा है, शिक्षा किस तरह की ली हुई है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा kapil_sharma, उनकी वाइफ और kapil_sharma और उनकी वाइफ और आप देखिए उनकी माता माँ, ठीक है। तो kapil_sharma की बात करें तो इनका असली नाम कुछ और ही है, इसको भी याद रखिएगा आप लोग। इनका वास्तविक नाम है कपिल पुंज और इनके उपनाम की बात करें तो टॉनी कप्पू kapil_sharma उपनाम है। आप सभी लोग भी देखते होंगे, आप लोगों ने देखा होगा कि आपका एक असली नाम रख दिया जाता है जो आप देखते हो कहीं काम आता है तो वहाँ आप लोग उसका यूज करते हैं। और आपने देखा होगा कि आपके आसपास या घर में किसी और नाम से आपको बुलाने लगते हैं, तो इसी तरह इनके भी उपनाम हैं। इनके जन्म की बात करें तो 2 अप्रैल 1981 में इनका जन्म होता है। कहाँ? अमृतसर, पंजाब, भारत में। एक बार आप लोग पंजाब को भी देख लीजिए। अगर आप देखें तो पंजाब आपको यहाँ देखने को मिलेगा और आप देखिए इसकी पाकिस्तान से भी सीमा लगती है, पाकिस्तान किसकी? पंजाब की। और राज्यों की बात करें तो राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर से भी सीमा लगती है। तो पंजाब में इनका जन्म होता है। और इनके पिता की बात करें तो जितेंद्र कुमार पुंज इनके पिता का नाम था, पुलिस में हैंड हेड कांस्टेबल थे। इनकी मां की बात करें तो जनक रानी इनकी मां का नाम और Ginni Chatrath इनकी बीवी का नाम है, यानी कि पत्नी का। इनके दो बच्चे हैं। और इनकी शुरुआती शिक्षा की बात करें तो Shri Ram Ashram senior secondary school Amritsar से ये अपनी शिक्षा लेते हैं। कॉलेज की बात करें तो ये हिंदू कॉलेज अमृतसर से पढ़ाई करते हैं और APJ college of fine arts Jalandhar से अपनी शिक्षा लेते हैं। शैक्षिक के योग्यता की बात करें तो स्नातक किया हुआ है इन्होंने। और व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हास्य अभिनेता हैं, कॉमेडियन हैं, अभिनेता भी हैं, इन्होंने मूवी भी की हुई है, गायक भी है, फिल्म निर्माता भी हैं, ठीक है। अगर हम लोग kapil_sharma के व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो आप देखेंगे कि पशुओं के बचाव के लिए भी इन्होंने कार्य किया हुआ है। आप देखेंगे पशुओं के अधिकार और बचाव के अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए उनके उनके द्वारा किए गए प्रयासों में उन्हें बहुत सराहना मिली। उन्होंने अपने शो के सभी कलाकारों के साथ बेघर कुत्ते और बिल्लियों को बचाने बचाने के लिए पेटा अभियान में भाग भाग लिया और 2014 में पशुओं से अपने अपने प्रेम को प्रदर्शित करते हुए उन्होंने मुंबई से पुलिस के एक सेवानिवृत्त कुत्ते, जिसका नाम जंजीर था, क्या था? जंजीर था, को गोद लिया था। और आप देखेंगे इसके अलावा उन्होंने अत्याचार से पीड़ित हाथियों को बचाने के लिए भी अपील की हुई है, पूरे देश में प्रचार करते हुए अपील की हुई थी। तो ये कह सकते हैं कि आप लोग एक तरह से पशु बचाव के लिए भी काम करते रहते हैं, जानवरों के लिए, पशु प्रेमी भी आप लोग कह लीजिए। इनके करियर की बात करें तो आप देखें शुरुआत में आप सभी जानते हैं कि असफलताएं लोगों के हाथ लगती ही है, तो इनके इन्हें भी कई असफलताओं का सामना करना पड़ा, कई बार रिजेक्ट होना पड़ा। kapil शर्मा ने साल 2007 में कई सारे हास्य कलाकारों के साथ the great Indian laughter challenge show में प्रतियोगिता के रूप में अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए उसमें शामिल हुए और इस शो में आप देखेंगे उन्होंने जीता भी इस शो, शो को। इन्हें इनाम पे 10 लाख रुपए की राशि गिफ्ट की गई थी और यहीं से इनकी करियर की शुरुआत होती है। इसके बाद उन्होंने कई सारे शोज किए और उन्होंने अपनी प्रतिभा दिखाई, वहां उन शो को जीता भी। साल 2010 में आप देखेंगे कपिल ने कॉमेडी सर्कस का शो किया और उस पर भी आप देखेंगे काफी चर्चे में था और उस शो में कपिल लोगों को इतना हंसाया कि धीरे-धीरे उस शो की टीआरपी को कपिल ने काफी बढ़ा दिया। और कॉमेडी सर्कस साल 2007 में आई और यह शो जज थे रोहित शेट्टी इस शो के जज और अर्चना पूरन सिंह। इसमें हास्य कलाकारों में कई सारे आर्ट, आर्टिस्ट थे, जिसमें आप देखेंगे मुख्य आर्टिस्ट श्री कृष्णा अभिषेक, सुदेश लाहिरी, और जिन्होंने इस शो में तीन चार साल, तीन साल तक काम किया और यह शो हर घर में आपने देखा होगा चलता था। साल 2010 में आप देखेंगे कपिल शर्मा की एंट्री ने शो को एक दूसरे लेवल अप पर कर दिया और जहां दूसरे आर्टिस्ट फीके पर पड़ गए। और इसके बाद कपिल शर्मा झलक दिखला जा सिक्स्थ शो होस्ट करने का भी मौका मिला कपिल शर्मा को। साल 2013 में आप देखेंगे कॉमेडी नाइट्स विद कपिल आई, जो 2013 से 2016 तक चली और यह शो, यह शो टीआरपी की रेस में तीन साल तक आगे रही और कपिल के करियर को एक अच्छे मुकाम तक इसी शो ने पहुंचाया। इस शो के अलावा कपिल को अब टी, टीवी से फिल्मों में भी ऑफर मिलने लगे। उन्होंने कई सारे बॉलीवुड अवार्ड शो भी होस्ट किए। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल कई विवादों में भी गिरी और बाद में बंद कर दी गई। साल 2017 में यह शो दूसरे नाम से फिर से आया, इसका नाम रखा गया the kapil sharma show. यह शो भी काफी हिट रही और हर साल इस शो के नए सीजन टेलीविजन पर आप लोग देखते भी होंगे। साल 2015 में कपिल की पहली मूवी बनी किस किस को प्यार करें, और ये कॉमेडी आधारित मूवी थी। यह फिल्म सिर्फ हिट नहीं हुई, इस मूवी ने ओवरऑल थ्री स्टार रेटिंग मिली थी। इसके बाद आपने देखा होगा, होगा 2017 में इनकी दूसरी फिल्म फिरंगी आई, जो कुछ विवादों में भी गिरी और बाद में रिलीज नहीं हो पाई। ठीक है, अब कपिल शर्मा ने कुछ अवार्ड भी जीते हुए हैं, पुरस्कार भी जीते हुए हैं, इन्हें भी देख लीजिए। C N N I B N द्वारा बिग स्टार इंटरटेनमेंट अवार्ड 2013 इन्होंने हासिल किया हुआ है। भारतीय टेलीविजन अवार्ड 2012 से भी इन्हें सम्मानित किया गया। स्टार गिल्ड अवार्ड 2014 से भी, सोनी गिल्ड फिल्म अवार्ड 2015 से भी इन्हें नवाजा गया। इंडियन टेलीविजन एकेडमी अवार्ड 2015 से भी इन्हें पुरस्कृत किया गया। अब जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई एक्टर हो या कोई पॉलिटिशियन हो, कोई और व्यक्ति हो, तो उसके चाहने वाले भी होते हैं, उसके ना चाहने वाले भी होते हैं, उसके प्रशंसक भी होते हैं, उसके आलोचक भी होते हैं। और देखिए उसका विवादों से जुड़ना तय माना जाता है एक तरह से। तो ये भी विवाद में रहे। ये पहली बार विवाद में आए अंतर्राष्ट्रीय मराठी फिल्म महोत्सव 2015 के दौरान कपिल शर्मा पर महिला सह कलाकार मोनाली ठाकुर और तनीषा मुखर्जी के साथ दुर्व्यवहार करने का आरोप लगा। प्रारंभ में उन्होंने टिप्पणी करने से इनकार कर दिया, हालांकि बाद में उन्होंने ट्वीट करते हुए I fall I rise, I make mistake mistakes, I live I learn, I live been hurt but I am alive, I am human, I am not perfect but I am thankful. इस तरह का उन्होंने रिएक्शन दिया अपना ट्विटर पर। कपिल शर्मा की शुरुआती कुछ एपिसोड के प्रसारण के बाद विभिन्न मेडिकल कॉलेज और अमृतसर के अस्पतालों की नर्सों ने पुलिस थाने में एक शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें उन्होंने लिखा था कि kapil sharma show में नर्स के पेशे को रोसेल राव द्वारा चित्रित ग्लैमरस चरित्र निंदित किया गया और शो में नर्स के आत्मसम्मान को क्षति पहुंचाई गई और जिससे कपिल को कड़ी आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा था। और आपने देखा होगा गुलाटी, आप समझ रहे हैं डॉक्टर गुलाटी, तो उसमें भी आप लोग देखते रहते हैं नर्सों के साथ किस तरह का और डॉक्टर। एक कपिल शर्मा 9 सितंबर 2016 की बात है, भ्रष्टाचार पर ट्वीट करते हुए कपिल ने शर्मा ने शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। उस समय महाराष्ट्र में आप देखिए बीजेपी की और शिवसेना की सरकार थी, जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी और मुंबई नगर निगम बीएमसी के बीच विवाद पैदा हो गया था। और जिसके बाद महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने ट्विटर पर उत्तर देते हुए कहा कि कपिल भाई, आपके पास जो भी जानकारी है हमारे पास भेज दें और मैं एम बी एम सी और बीएमसी को सख्त कार्रवाई करने का निर्देश देता हूं ताकि अपराधी को जल्दी से जल्द पकड़ सकें। तो इस समय भी काफ़ी चर्चा में रहे थे। दिसंबर 2015 की बात है। दिसंबर 2015 में मुंबई में अपने निवास स्थान के नज़दीक जंगलों को काटने के जुर्म में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। और मार्च 2017 में ऑस्ट्रेलिया से मेलबोर्न में की एक हवाई यात्रा के दौरान कपिल शर्मा पर नशे की हालत में सुनील ग्रोवर के साथ मारपीट और उनका अपमान करने के लिए आलोचना का सामना करना पड़ा था। और द कश्मीर जो मूवी आई हुई है, इसको भी, इसको भी लेकर आप देखिए कि इनकी आलोचना की जा रही है। कहा जा रहा है कि इन्होंने उस मूवी को अपने जो भी एक्टर हैं उन्हें अपने शो में बुलाया, बुलाने से मना कर दिया कि उसे मूवी को प्रचार नहीं कर रहे हैं kapil_sharma, तो इसको लेकर भी आलोचना हो रही है। बीच में आपने अभिनव, जो एक टीवी एंकर थे अभिनव गोस्वामी नाम के, उनको भी आपने देखा होगा, उन पर एक तरह से कॉमेडी की तरह एक शो बनाया गया था। उस समय भी आपने देखा होगा kapil_sharma काफ़ी विवादों में रहे थे, चर्चाओं में भी रहे थे। तो यही कहानी है kapil_sharma की, और ये इस तरह की चर्चा में बने रहते हैं, आपको भी हंसाते रहते हैं, कुछ लोग इन्हें पसंद भी करते रहते हैं, कुछ आलोचक भी बने रहते हैं, और यही तो खूबसूरती है आलोचना की। चलिए आप लोग एंजॉय करते रहिए। आपको मुझे लगता है कि जानना चाहिए ऐसे लोगों के बारे में, और भी कोई हो तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।